पुलिस के मामले में लगातार पुलिस कारवाई कर रही है जसके अंतरगत कई लोगों को चिनहित कर उनकी गिरफतारी भी की गई है पुलिस की इस कारवाई पर सवाल उठाते हुए मुस्लिम समाजिक संस्था जमियत उलेमा, मुस्लिम पसनल्ला बोर्ड और कानपुर शहर काजी साकेब अदीब मिजबही वर तमाम मुस्लिम संगठन के लोगों ने पुलिस कमिशनर से मुलाकात कर उन्हीं ग्यापन सौपा है ग्यापन सौपने आए लोगों ने पुलिस कमिशनर से मिलकर कहा है कि फूर्ड में गिरफ्तारियों में कुछ बेगनाहों को भी गिरफ्तार किया गया है जब कि पत्थरबाजी दोनों और से भूई थी, ऐसे में पुलिस वारा गिरखतार किये गए बेगनाहों रिहा किया जाए, कानपुर से स्वेचिक दुनिया की बियूरो रिपोर्ट लोग साथ जोपी मिले थे, अब कमी साथ नाने काहते हुआ, पत्रा हुआ एक साथ से, उसके मीडियो गोटे समाजी पर उन गाता कि अपतरवाई करेंगे, और हम समय देखाता हुआ परूपन के साथ एक प्रतिनी धी मंडल उससे मिला था, और जनोंने जो गटना हुई थी, उनका कहना था कि कुछ लोग गलत फसादिये गए हैं, उसी के सम्मंद में ग्यापन दिया था, मेरे दवार अफगत करा है कि इस से पूर में भी एक S.I.T. गटित है, और जिन लोग के नाम गलत हैं, उसके सम्मंद में एक टीम है, जांच कर रही है, इलेक्ट्रोनिक सर्व पंदिया तो उसमें नाम दिये गए, तो उसकी S.I.T. चार्ज कर रही है, तो हम उसके पक्ष में 179.R.P.C. कारवाई करेंगे, यह वादा क्या देलिए तो हुआ नहीं, यह वदायत दिलाने के लिए काजियां सेर्ज, जिम्मेदारान सेर्ज, और उन्से मिलें और उन्हें बहुती सकारात्मक जवाद दिया, कि इसको जल्दे जल्द कर देंगे. दूसरी बात हमने उनके सामरे रखी थी, कि नमाजियों पर एक सच्से पत्रा हुआ, उसके फूटेज महुजूद है, अब ड तो उन्होंने इस पर भी कहा कि हम इस पर देखेंगे क्या हम कर सकते कैसे करेंगे तीसरी बात कुछ संब्रांद नागरिकों खलाब बिला वज़े मीडिया ट्राल शुरू किया गया अख़बारों ने उनकी छबी पिगालने कोश्ट कि उस पर भी हम लोगों ने चिंता जटा उबीद है कि जो आज बाते हुई है जो मैंनम दिया गया है उसमें उस सिग्रें निड़े देंगे यह मैं उबीद है अब्सक्राइब नाओ और प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अन अपडेट